पीबीआई के राष्ट्रीय संयोजक आचार्य संतोषनंद अवधूत को पीबीआई के संयोजक मधुकर निस्तानी ने पत्रकार भवन नागपुर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया।
मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए आचार्य संतोषनंद अवधूत ने कहा कि विदर्भ को अलग राज्य का दर्जा दिलाने के मांग के साथ और किसानों और भूमिहीनों की दुर्दशा को उजागर करने के लिए पीबीआई 15 दिसंबर 2001 को दोपहर एक बजे नागपुर में यशवंत स्टेडियम से संविधान चौक तक एक रैली निकालने जा रहा है। इस कार्यक्रम में करीब राज्य भर से 800 लोग हिस्सा लेंगे। पिछले कई दशकों से विदर्भ को पूर्ण राज्य का दर्जा देने की मांग की जा रही है। इसके लिए कई तरह के आंदोलन हुए हैं, लेकिन दुख की बात है कि विदर्भ के लोगों के साथ हमेशा विश्वासघात हुआ है। इन आंदोलन के नेताओं को पैसे या सत्ता की ताकत से खरीद लिया गया है। यहाँ तक कि नागपुर में जन्मे और कई वर्षों तक महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रहने वाले देवेंद्र फडणवीस ने भी विदर्भ की लंबे समय से लंबित इस मांग को पूरा करने के लिए कुछ नहीं किया। इस क्षेत्र को राज्य का दर्जा देने की मांग का एक मजबूत आधार है। शुरू से ही विदर्भ की लगातार उपेक्षा की जाती रही है। महाराष्ट्र के बजट का बहुत कम हिस्सा विदर्भ को आवंटित किया जाता है, जो इस क्षेत्र की जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त नहीं होता है। महाराष्ट्र के दो बाई तीन खनिजों और तीन बाई चार विदर्भ में होने के बावजूद विदर्भ का औद्योगिक विकास अपर्याप्त है। विदर्भ का अधिकांश कोयला और अन्य खनिज संसाधन राज्य और देश के अन्य हिस्सों में भेज दिए जाते हैं, जिसके कारण इस क्षेत्र में बिजली की कमी और अन्य उद्योगों का विकास कम हो गया है। पिछले पंद्रह वर्षों में विदर्भ के 11 जिलों में पैंतालीस हजार से अधिक किसानों ने आत्महत्या की है। कृषि की स्थिति दयनीय है और इस क्षेत्र में उद्योग का पूर्ण अभाव है। अब तक सभी राज्य सरकारें विदर्भ के लोगों की जरूरतों और आकांक्षाओं के प्रति असंवेदनशील रही है, इसलिए पीबीआई विदर्भ को पूर्ण राज्य का दर्जा देने की मांग करती है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.